हाग कि ज hm ग्यानी वही है जो अभमानी ना हो और हनमान जी का जो ज्ञान है वो कई साधानन yn ज्यान नहीं है क्योंकि हनमान जी के जो गुरु जी है तो है सूर्य तो भगवान कौन है बोलो बोलो हनमान जी ने किस से सिक्षा प्राप्त की है सूर भगवान से सिक्षा प्राप्त की है हनमान जी के गुरू का नाम है सूर भगवान सूर ये देव उन से सिक्षा प्राप्त की इसलिए हनमान जी ज्यान के सागर हो गए क्यों? क्योंकि सूर्य का काम है प्रकास देना और हनुमान जी का काम है बिकास करना लाम के नाम का प्रचार करना कब एक बार तो बच्पन में हनुमान जी सूर्भगवान के पास गए ते जब नास्ता में खा गए थे दुबारा फिर गए दुबार आंगए हांग जुड़के सूर्देव के सामने खड़े हो गए बोले महराज हमें आप अपना सिस्स बनाओ हमें आप से विद्या पढ़नी है सूर्भगवान ने गौर से देखा कि देखा हुआ लग रहा है पहले कभी इस बालक को देखा है हमने ऐसा क्यों लगजा आई कि तुमने देखा हुआ हनवान जी बोले एक बार पहले घुटे में आया थी हम आपके पास सूर्देव पहचान गए हाहा तुम वही हो जो हमको खा गई थी एक बार हनवान जी बोले ठीक पहचाना है शूर्देव मन ही मन सोचने लगे कि पहले तो इन्हें भूंक लगी थी सो ब्रेक फास्ट में खा गय थी अब कहीं हमने इन्हें स्टूडेंट बनाया सिस्स बनाया और कहीं बीचई में इन्हें भूंक लग गई तो फिर ना खा जाए इसलिए ऐसे खत्रेदार स्टूडेंट को नहीं बनाना चाहिए सूर भगमान बोले देखो भई छमा करो आप हम से मत सीखो घर पर ही सीखो किसी और से बिद्या अन्मान जी बोले नहीं हम तो आप से ही सीखेंगे बोले क्यों देखो एक बात गुरू का ज्यान बहुत जरूरी है कई लोग पुस्तक का ज्यान लेकर के ज्यानी बन जाते हैं ज्यान लखना अंबर नाथ के पागलो पुस्तक का ज्यान उस तक नहीं पहुँचा सकता है पुस्तक का ज्यान उस तक नहीं पहुँचा सकता है उस तक पहुँचने के लिए बुस्तक नहीं गुरू की सरन की आवशकता है इसलिए नहीं तो हनमान जी चाहेते तो हनमान जी नहीं बेद पड़ लेते, पुरान पड़ लेते क्या ज़रूरत थी हनमान जी को गुरू के पास जाने की? बोलो सीताराम जो और से बोलो क्यों होगा है क्योंकि गुरु सम्झाते हैं ध्यान अखना बेद पढ़ते कहते कुछ और है अर्थ कुछ और होता है इसलिए जो हनुमान चालीसा तुम लोग पढ़ते थे वही हनुमान चालीसा पर तीन दन कथा हो गई फिर भी अभी तीन चौपा आई नहीं भज़ और ये कहां से संभव है गुरु ज्यान से ही तो संभव है जय हनुमान ज्यान गुन सागल जय कभी से त्युम हनुमान जी सूर्द हगवान से बोले सूर्द होता आप गुरु बनो हम चेला तो सूर्द भगवान ने बोले कहीं चेला तो मैं भूग लगया आई और ब्रेक फास्ट में तुम खा गए तो सूर्द भगवान ने बहाना बनाया थे सुना हम आपको चेला अपना सिस नहीं बना सकती क्यों देखो भई पढ़ने के लिए चेला को सामने होना चाहिए गुरु को गुरु के मुख की तरब देखना चाहिए अब हमारा काम है चलना फिरना एक जगह तो हम टिकते नहीं है दिन ना रात चलते रहते हैं तुम हमारे पीछे रहोगे और पीछे पढ़ने से कोई फायदा नहीं हनमान जी थोड़ी देर बार सोच करके बुले बुद्धिमताम बर्ष्टम है है हनमान जी इसका भी उपाय है बुले क्या आप भी चलते रहे हमें चलते चलते पढ़ाईए तो सूर भगवान बुले भाई मुख सामने होना चाहिए हनमान जी बुले कोई दिक्कत नहीं आप सीधे चलिए हम उल्टे चलें मुख आप की तरफ हो जाएगा सूर भगवान हसकर के बुले गुरू के सामने ही उल्टा चलोगे पहले ही उल्टा चलोगे फिर पढ़ाई काय को करते हो हनमान जी बुले वो चेला ही किस काम का जो गुरू के सामने जो पहले चल रहाता वही चाल चले चेला तो वही है जो गुरू को देख करके अपनी चाल को बदल डाले और एक बार छोटे-छोटे बच्चों को जब माताएं चलना सिखाती है तो माताएं छोटे बच्चों को चलना सिखाती है तो आजा बेटा आजा बेटा आजा माताएं उल्टी चलती है बच्चा सीधा चलना सीखता है यही गुरू का ग्यान है कि गुरू दुनिया की नजर में उल्टा चलता दिखाई पड़ता है पर हम सब को सिस्यों को सीधा चलना सिखवा देते हैं इसलिए हनुमान जी जाय हनुमान ग्याने गुने साग जाय हनुमान ग्याने गुने साग यह एक लपीसे रहू लो कर दोजागर जैक लपीसे रहूं लो कर दोजागर बलो हनुमान जी, महराजी की नुमान जी ग्यान के सागर है और गून के भी सागर है एक बात auf हनमान जी से एक सीख हो लिए जो गुरू की तरफ देख करके जिन्दगी में चलता है वो हनमान जी की तरह ही निखरता है यह बढ़िया सीख है दूसरी बाद हनमान जी गुरू सागर है यह गुरू का आशिरबात कम मिला लंका में माता जान की जीने हनमान जी को दिया झाल झाल